Hello everyone, welcome to Myacademy. इस लेक्चर में हम Acid Base Indicator के बारे में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हमें समझ लेते हैं Acid Base Indicator क्या होता है। तो Acid Base Indicator के माध्यम से हम, हम यह पता लगा सकते हैं कि कोई भी पदार्थ अम्लीय है या क्षारीय है। इसके लिए हम कुछ सूचक का प्रयोग करते हैं। तो हमारा पहला सूचक है लिटमस पेपर। यह दो प्रकार का होता है, एक होता है नीला लिटमस और दूसरा होता है लाल। जब हम नीला लिटमस पर अम्ल मिलाते हैं तो यह लाल कलर का हो जाता है और जब हम लाल लिटमस पर क्षार डालते हैं तो यह नीला कलर का हो जाता है। तो इससे हमें पदार्थ की अम्लीयता और क्षारीयता के बारे में पता चल जाता है कि यह पदार्थ अम्लीय है या क्षारीय है। लिटमस पेपर का न्यूट्रल कलर पर्पल कलर का होता है। हमारा दूसरा इंडिकेटर या सूचक हल्दी है। हल्दी का नेचुरल कलर पीला कलर का होता है और जब हम हल्दी में अम्ल मिलाते हैं तो इसका कलर में कोई परिवर्तन नहीं होता, यह पीला का पीला ही रहता है। लेकिन जब हम हल्दी में क्षार मिलाते हैं तो इसका कलर लाल भूरा कलर का हो जाता है, यानी रेडिश ब्राउन। इसका एग्जाम्पल है, जब आपके कपड़े में हल्दी का दाग लग जाता है और जब आप उसे साबुन से साफ करते हैं तो उसका कलर लाल भूरा कलर का हो जाता है, यानी रेडिश ब्राउन, क्योंकि साबुन हमारा क्षारीय प्रकृति का होता है। तीसरा हमारा इंडिकेटर है मिथिल ऑरेंज। तो मेथिल ऑरेंज और फिनोप्थिलीन ये दोनों सिंथेटिक इंडिकेटर है, यानी कृत्रिम इंडिकेटर है। और यह लिटमस, हल्दी, चुकंदर ये सब हमारे नेचुरल इंडिकेटर है, यानी प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। तो मिथिल ऑरेंज का नेचुरल कलर ऑरेंज कलर का ही होता है और जब हम इसमें अम्ल मिलाते हैं तो इसका कलर लाल कलर का हो जाता है और जब आप इसमें क्षार मिलाइएगा तो इसका कलर पीला हो जाएगा। तो इस समय पदार्थ की अम्लीयता और क्षारीयता का भी पता मेथिल ऑरेंज के माध्यम से चल जाता है। चौथा हमारा है फिनोप्थिलीन। फिनोप्थिलीन नेचुरल रूप से रंगहीन होता है और जब हम इसमें अम्ल मिलाते हैं तो इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, यह रंगहीन का रंगहीन ही रहता है। लेकिन जब आप इसमें क्षार मिलाइएगा तो इसका कलर गुलाबी हो जाएगा, यानी पिंक। पांचवा हमारा इंडिकेटर है चुकंदर। तो चुकंदर में जब आप अम्ल मिलाते हैं तो इसका कलर लाल बैंगनी कलर का हो जाता है और जब आप इसमें क्षार मिलाइएगा तो इसका कलर पीला हो जाएगा। नेक्स्ट इंडिकेटर देखते हैं। नेक्स्ट इंडिकेटर है हमारा लाल पत्ता गोभी। तो लाल पत्ता गोभी के रस में जब आप अम्ल मिलाइएगा तो उसके रंग में कोई परिवर्तन नहीं होता है, लेकिन जब आप उसमें भस्म मिलाते हैं तो उसका कलर हरा कलर का हो जाता है। तो हम बेस के माध्यम से लाल पत्ता गोभी के कलर को हरा कर सकते हैं। लास्ट हमारा इंडिकेटर है प्याज और वनीला। इन दोनों इंडिकेटर के माध्यम से हम इनके गंध से पता लगा सकते हैं कि कोई भी पदार्थ एसिडिक है या बेसिक है। जब हम प्याज और वनीला में अम्ल डालते हैं तो इनके गंध में कोई परिवर्तन नहीं होता है, लेकिन जब हम इसमें भस्म मिलाते हैं तो यह गंधहीन हो जाता है। तो यहाँ मैंने जो भी आपके एग्जाम में इंडिकेटर के बारे में पूछा जाते हैं उन सारे के बारे में मैंने डिस्कस कर दिया है। इससे बाहर आपके किसी भी एग्जाम में प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे।
अगर आपको पीएच स्केल, पीएच इंडिकेटर के बारे में डिटेल एनालिसिस जानना है तो उस, उस वीडियो का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहाँ मैंने पीएच स्केल पर डिटेल वीडियो बनाया है, आप जाकर उसे भी जरूर देख लें। अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you for watching.